इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो friends, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। friends, आज मैं आपको बताने वाली हूँ अहोईअष्टमी व्रत 2020 में कब है, इसकी सही तारीख क्या है, पूजा का Shubh muhurt क्या है, तारे निकलने का समय क्या है, चंद्रोदय का समय क्या है, पूजन सामग्री क्या है, Puja Vidhi क्या है और भूल से भी ना करें ये दस गलतियाँ, ये सब मैं बताने वाली हूँ आगे वीडियो में। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। करवा चौथ के समान अहोई अष्टमी उत्तर भारत में ज़्यादा प्रसिद्ध है। अहोई अष्टमी का दिन अहोई आठें के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह व्रत अष्टमी तिथि जो कि माह का आठवां दिन होता है के दौरान किया जाता है। अहोईअष्टमी के दिन माताएं अपने पुत्रों की भलाई के लिए सुबह से लेकर गोधूली बेला सांझ तक उपवास करती हैं। सांझ के दौरान आकाश में तारों को देखने के बाद व्रत तोड़ा जाता है। कुछ महिलाएं चंद्रमा के दर्शन करने के बाद व्रत को तोड़ती हैं, लेकिन इसका अनुसरण करना कठिन होता है क्योंकि अहोईअष्टमी के दिन रात में चंद्रोदय देर से होता है। अहोईअष्टमी व्रत का दिन करवा चौथ के चार दिन बाद और दीपावली पूजा के आठ दिन पहले पड़ता है। करवा चौथ के समान अहोईअष्टमी उत्तर भारत में ज़्यादा प्रसिद्ध है। अहोईअष्टमी का दिन अहोई आठों के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह व्रत अष्टमी तिथि जो कि माह का आठवां दिन होता है उसके दौरान किया जाता है। और करवा चौथ के समान अहोईअष्टमी का दिन भी कठोर उपवास का दिन होता है और बहुत सी महिलाएं पूरे दिन जल तक ग्रहण नहीं करती हैं। आकाश में तारों को देखने के बाद ही उपवास को तोड़ा जाता है। अहोईअष्टमी की पूजा सामग्री में माता पार्वती को प्रिय वस्तुओं का ही प्रयोग किया जाता है। इस व्रत में माताएं संतान की मंगल कामना और लंबी उम्र के लिए व्रत उपवास करती हैं, इसलिए हम आपको अहोईअष्टमी की पूजा सामग्री के विषय में बता रहे हैं। अहोई या होई माता का व्रत देश भर में महिलाएं संतान की रक्षा के लिए करती हैं। संतान को किसी भी तरह की अनहोनी और मुसीबत से बचाने के लिए माएँ माता पार्वती की आराधना करती हैं। इस व्रत में महिलाएं खासतौर पर पुत्रों की पूजा करती हैं, इसलिए अहोईअष्टमी की पूजा सामग्री खरीदी जाती है। आइए जानते हैं आखिर होई व्रत में क्या सामान की जरूरत पड़ती है। अहोईअष्टमी की पूजा सामग्री: अहोई माता की मूर्ति, चित्र, स्याऊ माला, दीपक, करवा पूजा, रोली, अक्षत, तिलक के लिए रोली, दूब, कलावा, पुत्रों को देने के लिए श्रीफल, माता को चढ़ावे के लिए श्रृंगार का सामान, वायना, स्वास्तिक भोजन, चौदह पूरी और आठ पुओं का भोग, चावल की कटोरी, मूली, सिंगाड़े, फल, खीर, दूध व भात, वस्त्र, वायना में देने के लिए नेक पैसे।
अहोईअष्टमी की पूजा सामग्री माता पार्वती की पूजा के लिए खरीदी जाती है। इसमें सबसे पहले अहोई माता की पूजा के लिए गेरू से दीवार पर अहोई माता का चित्र बनाया जाता है। साथ ही स्याऊ और उसके सात पुत्रों का भी चित्र बनाया जाता है। अहोईअष्टमी की पूजा सामग्री में माता जी के सामने चावल की कटोरी, मूली, सिंगाड़े रखते हैं और सुबह दिया रखकर कहानी कही जाती है। कहानी कहते समय चावल हाथ में लिए जाते हैं, उन्हें साड़ी सूट के दुपट्टे में बांध लेते हैं। सुबह पूजा करते समय लोटे में पानी और उसके ऊपर करवे में पानी रखते हैं। यह करवा चौथ में इस्तेमाल किया हुआ करवा होता है।
इस करवे का पानी दीपावली के दिन पूरे घर में छिड़का जाता है। संध्या काल में इन चित्रों की पूजा की जाती है। अहोईअष्टमी की पूजा सामग्री में पक्के खाने और चौदह पूरी और आठ पुओं का भोग अहोई माता को लगाया जाता है। उसी दिन बायना निकाला जाता है। बायने में चौदह पूरी या मठरी या काजू होते हैं। लोटे के जल से शाम को चावल के साथ तारों को अर्घ्य किया जाता है।
अहोईअष्टमी की पूजा सामग्री में सबसे आवश्यक विधान यह भी है कि चांदी की अहोई बनाई जाती है, जिसे स्याऊ माला भी कहते हैं। इस स्याऊ की पूजा रोली, अक्षत, दूध व भात से की जाती है। पूजा पाठ के बाद माताएं अन्न जल ग्रहण करती हैं। उस करवे के जल को दीपावली के दिन पूरे घर में छिड़का जाता है। यह जल पुत्रों के स्नान में भी इस्तेमाल किया जाता है। माताएं व्रत संपन्न कर पुत्रों की मंगल कामना की दुआ करती हैं। अहोईअष्टमी की Puja Vidhi. अहोईअष्टमी के दिन सबसे पहले स्नान कर साफ कपड़े पहने और व्रत का संकल्प लें। मंदिर की दीवार पर गेरू और चावल से अहोई माता और उनके सात पुत्रों की तस्वीर बनाएं। आप चाहें तो अहोई माता की फोटो बाजार से भी खरीद सकते हैं। अहोई माता यानी पार्वती माँ के सामने एक पात्र में चावल भरकर रख दें। इसके साथ ही मूली, सिंगाड़ा, पानी, फल रखें। माँ के सामने एक दीपक जला दें। अब एक लोटे में पानी रखें और उसके ऊपर करवा चौथ में इस्तेमाल किया गया करवा रख दें। दीपावली के दिन इस करवे के पानी का छिड़काव पूरे घर में करते हैं। अब हाथ में गेहूं या चावल लेकर अहोईअष्टमी व्रत कथा पढ़ें। व्रत कथा पढ़ने के बाद माँ अहोई की आरती करें और पूजा खत्म होने के बाद उस चावल को दुपट्टे या साड़ी के पल्लू में बांध लें। शाम को अहोई माता की एक बार फिर पूजा करें और भोग चढ़ाएं तथा लाल रंग के फूल चढ़ाएं। शाम को भी अहोईअष्टमी व्रत कथा पढ़ें और आरती करें। तारों को अर्घ्य दें। ध्यान रहे कि पानी सारा इस्तेमाल नहीं करना है, कुछ बचा लेना है ताकि दिवाली के दिन इसका इस्तेमाल किया जा सके। पूजा के बाद घर के बड़ों का आशीर्वाद लें, सभी को प्रसाद बांटें और भोजन ग्रहण करें।
अब मैं आपको अहोईअष्टमी व्रत के दिन हमें क्या नहीं करना चाहिए ये बता देती हूँ। कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर अहोईअष्टमी व्रत होता है। संतान के सौभाग्य और दीर्घ आयु के लिए अहोई माता की पूजा इस दिन करते हैं। मान्यता है कि यह व्रत संतान सुख पाने के लिए भी विशेष होता है।
8 नवंबर यानी रविवार के दिन अहोईअष्टमी का पर्व मनाया जा रहा है। अहोई माता के व्रत के दौरान कई ऐसी बातें होती हैं जिसे हमें नहीं करनी चाहिए। चलिए बताते हैं इन्हीं बातों के बारे में। बिना स्नान के अहोई माता के व्रत में पूजा ना करें। काले गहरे नीले रंग के वस्त्र भी अहोई माता के व्रत में नहीं पहनने होते हैं। भगवान गणेश का नाम लेकर अहोईअष्टमी व्रत को शुरू करना होता है। मान्यता है कि हिंदू धर्म में किसी भी पूजा की शुरुआत भगवान गणेश के नाम से शुरू होती है, क्योंकि भगवान गणेश को सबसे सर्वोपरि बताया गया है। शास्त्रों में कहा गया है कि किसी भी जीव जंतु को चोट और हरे भरे वृक्षों को अहोई माता के व्रत के दौरान नहीं तोड़ना चाहिए। जो भी सामग्री अहोई माता के व्रत के दौरान पूजा में इस्तेमाल होती है उसे दोबारा किसी भी पूजा में इस्तेमाल ना करें। अहोई माता के व्रत में भूलकर भी पुरानी मिठाई और मुरझाए हुए फूल का इस्तेमाल नहीं करना होता है। इसके साथ ही कांसे के लोटे से अर्घ नहीं देते हैं। अहोई माता के व्रत में जो भी खाना बनता है उसमें तेल, प्याज, लहसुन इन सब का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। साथ ही करवा चौथ पर जो करवा आपने इस्तेमाल किया है उसे दोबारा इस व्रत में ना इस्तेमाल करें। अहोई माता का व्रत जो महिलाएं रखती हैं उन्हें दिन में सोने से बचना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि संतान की आयु दिन में सोने से क्षीण हो जाती है। यही वजह है कि दिन में सोना वर्जित माना गया है। इस दिन अगर आपके दरवाजे पर कोई भी भिक्षुक आता है तो उसे दान जरूर दें और अपनी संतान की दीर्घायु के लिए आशीर्वाद लें। इसके साथ ही किसी भी बुजुर्ग इंसान का इस दिन अपमान ना करें। खास महत्व होता है निर्जल व्रत का अहोई माता के व्रत में। साथ ही इस व्रत में सास ससुर या फिर किसी बड़े का बायना जरूर निकालें, ऐसी परंपरा है। सामर्थ्य के अनुसार आप इस व्रत के दौरान अपनी थाली में फल, मिठाई, सूखे मेवे, बेसन और आटे की पूरियां, साथ ही दक्षिणा के तौर पर कुछ रुपए जरूर रखें। सात तरह का अनाज अपने हाथों में अहोई माता के व्रत की कथा के दौरान जरूर रखना होता है। इसके बाद उस अनाज को गाय को पूजा के बाद खिला दें। मदिरा का सेवन भूलकर भी इस माह में नहीं करना चाहिए। अब हम अहोईअष्टमी व्रत का Shubh muhurt जान लेते हैं। अहोईअष्टमी व्रत रविवार 8 नवंबर 2020, इस दिन सूर्योदय से लेकर रात में 1:36 तक अष्टमी तिथि रहेगी। अष्टमी तिथि में चंद्रोदय रात में ग्यारह उनतालीस बजे होगा। अहोईअष्टमी पूजा मुहूर्त समय शाम 5:26 बजे से शाम 6:46 बजे तक। तारों को देखने का समय शाम 5:55 बजे।
friends, अहोई माता की आरती का वीडियो और अहोई माता की कथा का वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो उम्मीद है friends आपको मेरी ये छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिए। Bye bye.